हेलो दोस्तों, welcome back to my channel. दोस्तों, अगर आपके पास Redmi Note 11 Pro phone है या Redmi का कोई और भी फ़ोन है और उसके अंदर calling के समय स्क्रीन का लाइट बंद हो जा रहा है, तो कैसे आप लोग इस प्रॉब्लम को सोल्व कर सकते हैं, इसके बारे में बात करने वाले हैं। बहुत सारे लोगों के साथ ये वाला प्रॉब्लम हो रहा है, calling के समय स्क्रीन का लाइट बंद हो जाता है और इसको आप लोग बहुत ही आसानी से सोल्व कर सकते हैं, बहुत ही ईजिली आप लोग सोल्व कर पाएंगे इस वाले प्रॉब्लम को। सो कैसे करना है इसके बारे में बात करने वाले हैं इस वीडियो के अंदर। सबसे पहले बात करते हैं कि ये वाला प्रॉब्लम होता क्यों है। ये वाला प्रॉब्लम होता है प्रॉक्सिमिटी सेंसर के कारण। आपके स्क्रीन के ऊपर होता है प्रॉक्सिमिटी सेंसर, उस कारण से आपका स्क्रीन का लाइट बंद हो जाता है और इसको आप लोग बहुत ही आसानी से, एक सेटिंग है जिससे आप लोग बहुत ही आसानी से इस प्रॉब्लम को सोल्व कर पाएंगे। सो कैसे करना है इसके बारे में बात करेंगे इस वीडियो के अंदर। सो आप लोग वीडियो को फुल वॉच करिए। वीडियो में आगे बढ़ने से पहले वीडियो को लाइक कर दीजिए और चैनल पर अगर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करने के बाद बेल आइकन को ऑल पर सेट कर दीजिए। सो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं बिना किसी देरी के। सो अब मैं आप सभी को बताता हूँ कि कैसे आप लोग इस प्रॉब्लम को सोल्व कर सकते हैं। प्रॉब्लम को सोल्व करने के लिए आप सभी को आना है सेटिंग्स में। सेटिंग्स में आने के बाद यहाँ पे आप सभी को कॉल सेटिंग का ऑप्शन खोजना है। आप लोग यहाँ पे सर्च बार में सर्च भी कर सकते हैं कॉल सेटिंग। आप लोग यहाँ पे सर्च करेंगे तो देख सकते हैं कॉल सेटिंग आ गया और आप सभी को आ जाना है कॉल सेटिंग्स के अंदर। कॉल सेटिंग्स के अंदर आने के बाद यहाँ पे देख सकते हैं इनकमिंग कॉल सेटिंग्स का ऑप्शन है, इस पर क्लिक करना है। इस पर क्लिक करेंगे तो आपके सामने कुछ इस टाइप का इंटरफेस आ जाएगा और आप लोग यहाँ पे देख सकते हैं प्रॉक्सिमिटी सेंसर का ऑप्शन है, ये वाला आपका इनेबल होगा, इसको आप सभी को डिसेबल कर देना है। आपके फोन के अंदर प्रॉक्सिमिटी सेंसर इनेबल होगा, उसको आप सभी को डिसेबल कर देना है। डिसेबल कर देंगे तो आपका calling के समय स्क्रीन का लाइट बंद नहीं होगा। सो बहुत ही आसानी से आप लोग प्रॉब्लम को सोल्व कर सकते हैं। आप सभी को जाना है सेटिंग्स के अंदर। सेटिंग्स के अंदर जाने के बाद कॉल सेटिंग्स के अंदर आ जाना है और यहाँ से आप सभी को प्रॉक्सिमिटी सेंसर को ऑफ कर देना है। प्रॉक्सिमिटी सेंसर आप लोग ऑफ कर देंगे तो आपका calling के समय स्क्रीन का लाइट बंद नहीं होगा। सो I hope आपको वीडियो पसंद आया होगा। वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक कर दीजिए और चैनल पर अगर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करने के बाद बेल आइकन को ऑल पर सेट कर दीजिए। सो मिलते हैं अगले वीडियो में।